असलाम लेकूम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी अंडे की बिल्कुल दमदार और नई रेसेपी जो की है बॉयल डेग टिक का मसाला तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस मज़ेदार सी रेसेपी को तो इसके लिए हम ले लेंगे बॉयल डेग यह देखे तो मैंने यह अफ कप मैंने यहां पर ओयल दिया है और इसमें हम एट कर देंगे थोड़ा सा जीरा और इसके साथ ही हम लगभग 3-4 प्यास को कट करके हम इसमें एट कर देंगे अब हम इसे फ्राइ कर लेंगे तो प्यास का कलर जब तक ब्राउन नहीं हो जाता तब तक हमें इसे धनिया और हरी मेर्च यह देखिए जिसको कि मैंने क्रश कर लिया है थोड़ा सा यह हम इसमें एट कर देते हैं और इसे भी अब हम मिक्स कर लेंगे अब थोड़ी देर के लिए हम इसे पका लेंगे थोड़ी देर के बाद हम इसमें कुछ पॉडर मसाले एट कर देंगे जि इसे भी भी मिख्स करते हैं इसके साथ ही टेस्ट के अकार्डिंग हम इसमें नमक कर देंगे अब थोड़ा सामीअ अच्छी सी में अच्छी से खुश्बू भी इसमें आने लगी है तो इस स्टेज में हम इसमें एट कर देंगे तो यह खती दही नहीं है खटी दही का use हमें नहीं करना है इसमें, तो इसमें दही add कर देते हैं, और अब हम सारे मसालों को दही के साथ बढ़िया से पका लेंगे, तो इसे mix कर देते हैं, और इसे हम cover कर देंगे, low flame रखेंगे हम गैस का, medium to high नहीं रखना है, यहाँ फ्लेम में ही पकाना है, तो तुर्कि हमें ग्रेवी की हिसाब से पानी एट करनी है तो मैं यहाँ पे एक ग्रेवी थीक ही मिक्स कर देते हैं और अब एक उबाला detto कैख अब देख सकते हैं मिल्ले तूदू क्ट करके रखे तो दिर दिरे से हमें इसमें सारे एक को एट कर देना है और अंडे को एट करने के बाद हमें इसे जादा चलाना नहीं है आप देखेंगे मैं इसे जादा नहीं चलाओंगी बस इसे एट करके हमें थोड़ा सा इसे पका लेना है उपर से हम इसमें कसूरी मेथी एट कर देंगे और अब हम इसमें एक ट्विस्ट देंगे एक कटोरी को मैंने फॉयल से रैप कर दिया है और इसमें घी मैंने पहले से ही एट करके रखा था उसमें हमें कोईला जला के रख देंगे और इसे कवर कर देंगे 15-20 मिनट तक के लिए क्योंकि हम यहाँ पर एक टिकका मसाला बना रहे हैं इसलिए इसमें टिकका का फ्लेवर लाना बहुत जरूरी है तो यहाँ पर यह लिजे 15-20 मिनट के बाद हम चेक करेंगे तो यह हमारा एक टिकका मसाला बनके बिल्कुल रेडी है तो आप इसे गर्म गर्म नान रोटी या फिर राइस के साथ सर्व करें तो अगर आज की यह टिकका मसाला की रेशिपी आप लोग को पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें फैमली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर वन टाइम सब्सक्राइब करें थैंक यू